हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit guru चैनल में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, जो Share होल्डर को यहां पर लॉटरी लगी थी, ठीक है, लगभग चार नवंबर को और उसके सॉरी चार अक्टूबर के, तो देन उसके बाद वो लॉटरी कंफर्म कब हो गई दोस्तों, एक नवंबर को। मतलब जो रिकॉर्ड डेट थी BONUS की वो आ चुकी है। मतलब दोस्तों यहाँ पर वन इस टू टू का रेशो था, मतलब दोस्तों दो Share पे एक Share BONUS मिल रहा था अपने Share होल्डर को, ठीक है। तो ये कंफर्म हो चुका है। वहाँ पर अभी अपडेट हुआ था लेकिन रिकॉर्ड डेट कब आएगी ये कुछ समझ में नहीं आ रहा था। लेकिन हाँ, एक बार तो याद आ चुका था कि जब ये क्वार्टर रिजल्ट पेश करेगी कंपनी, जब हो सकता है कि रिकॉर्ड डेट भी अनाउंसमेंट करे, और साथ में उन्होंने रिकॉर्ड डेट भी अनाउंसमेंट कर दिया। तो चलिए जानते हैं क्या है रिकॉर्ड डेट, ठीक है, और उसी के साथ साथ दोस्तों कंपनी का फाइनेंशियल कंडीशन भी हम देखेंगे। हमें जल्दीबाजी कुछ भी नहीं है, हम ध्यान से इजीली तरीके से समझने वाले। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक और चीज़ मैं आप लोगों को बोलना चाहूँगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में दोस्तों आप लोगों के लिए Profit guru की क्लास चैनल का लिंक दिया है, जाइए फटाफट से उस चैनल को विजिट करिए, सब्सक्राइब करिए, क्योंकि वहाँ पर डेली बेसिस पे आप लोगों के लिए बेहतरीन दोस्तों इंट्राडे की टिप्स वाले वीडियो लाए जाते हैं, जहां पर दोस्तों आप ट्रेडिंग करके अच्छा खासा पैसा भी बना सकते हो और दोस्तों आपकी जो ट्रेडिंग स्किल है उसको भी काफ़ी मजबूत कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों फटाफट से चलते हैं उस कंपनी के सबसे पहले आप लोगों को रिकॉर्ड डेट अपडेट कर देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों उस कंपनी की ऑफिशियली पीडीएफ के ऊपर मैंने आप लोगों को लेके आ गया हूँ, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो लिखा हुआ है, this is to inform you that purpose and regulation 42 of the SEBI. मतलब दोस्तों ये पूरा जो उनका रेगुलेशन के तहत जो भी मतलब दायरा लगता है उसके according the board of director has fixed Friday November 19 2021। मतलब दोस्तों ये है क्या, द रिकॉर्ड डेट, ठीक है, फ्राइडे 19 नवंबर, ये डेट याद रखिएगा। क्या है ये रिकॉर्ड डेट, ठीक एक दिन पहले मतलब 18 नवंबर को क्या रहने वाली है दोस्तों, इसके लिए रिकॉर्ड डेट की मतलब एक्स रिकॉर्ड डेट रहने वाली, ठीक है। तो आप दोस्तों अगर 17 तारीख तक इस Stock में इन्वेस्टमेंट करते हो तो आप लोग इस BONUS के लिए एलिजिबल होंगे, ठीक है। मतलब ये दायरा मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, ये नहीं कि आपको जाके इन्वेस्टमेंट करना ही है, हमें पूरी अभी फाइनेंशियल कंडीशन भी चेक करनी है। और उसके बाद अगर आप देखेंगे तो जो रेशियो है वो आप देख सकते हो, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ, issue of bonus equity share of company in the property one new equity share of two each every for every two existing equity share. मतलब दोस्तों एक जो नया Share जुड़ेगा उसकी फेस वैल्यू भी रहेगी दो, जो पुराने दो Share है उनकी भी फेस वैल्यू दो है, ठीक है। तो टोटल मिला के आपके पास फिर कितने हो जाएंगे कंपनी के Share, एक तो मतलब एक मिलेगा नया, दो कंपनी के पहले से रहेंगे, टोटल मिला के हो जाएंगे तीन Share. तो हमारे लिए ये एक लॉटरी है। अभी आपको दोस्तों जब Share एक रुपये का मूवमेंट करता है, ठीक है, तो अभी दो रुपये आपके बढ़ते हैं। जब दोस्तों Share एक रुपये का मूवमेंट करेगा तो यहाँ पर सीधा सीधा तीन रुपये बढ़ेगा, मतलब एक रुपये का। अगर मान लीजिए ऐसे इसी प्रकार Stock ने सौ रुपये का मूवमेंट किया तो सौ रुपये का फ़ायदा, हज़ार रुपये का मूवमेंट किया तो हज़ार रुपये का फ़ायदा। तो BONUS की असली तारीख ताकत यही होती है, और वो भी फ्यूचर के अकॉर्डिंग। मतलब दोस्तों फ्यूचर में कंपनी का परफॉर्मेंस क्या है, फ्यूचर में कंपनी ने अच्छा परफॉर्मेंस किया तो दोस्तों आपको डेफिनेटली Stock में भी मोमेंटम देखने को मिलेगा, और Stock में मोमेंटम देखने को मिला तो आपके पोर्टफोलियो में मूवमेंट देखने को मिलेगा। तो ये हमारे लिए बहुत अच्छी बात देखने को मिल रही है। खैर रिकॉर्ड डेट आ चुकी है, ध्यान रखिएगा रिकॉर्ड डेट है उन्नीस नवंबर की। तो 18 नवंबर दोस्तों आप लोगों के लिए क्या है, एक्स रिकॉर्ड डेट है, तो आप 17 तारीख तक इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हो और BONUS के लिए एलिजिबल हो सकते हो, ठीक है। तो चलिए दोस्तों चलते हैं हम डायरेक्टली अब कंपनी की फाइनेंशियल कंडीशन चेक करने हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कंपनी की फाइनेंशियल कंडीशन चेक करने आए। जब इसने BONUS का अपडेट दिया था चार नौ और चार अक्टूबर के लगभग, जब हमने आप लोगों को इससे रिलेटेड अपडेट किया था कि ये कंपनी BONUS देने जा रही है, अगर आपने तभी इस कंपनी के बारे में फाइनेंशियल कंडीशन चेक कर ली हो, तब से इसको अपनी वॉच लिस्ट में रख दिया हो, तो आपने काफ़ी ज़्यादा मोमेंटम चेक कर लिया होगा, क्योंकि लगभग एक महीना हो चुका है, एक महीने के बाद ही इन्होंने रिकॉर्ड डेट अपडेट की है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कंपनी हमें N S E B S E दोनों पे लिस्टेड मिलेगी। कंपनी का मार्केट कैप है बत्तीस सौ पैंतीस करोड़ का, बत्तीस सौ पैंतीस करोड़ का मतलब एक रेंज में है, ठीक है। पी अर्निंग रेशियो देखेंगे तो अठारह दशमलव आठ का है। रिटर्न ऑन एम्प्लॉय की अगर मैं बात करता हूँ नौ दशमलव दोस्तों आठ चार परसेंट, ठीक है, नौ दशमलव आठ चार परसेंट। रिटर्न ऑन इक्विटी की अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों चार दशमलव अड़तालीस परसेंट का, ठीक है। ये भी अगर हम देखेंगे तो एक रेंज में ही है, ठीक है, ज़्यादा कोई मोमेंटम इनमें देखने को नहीं मिल रहा। बुक वैल्यू तैंतीस रुपये के आसपास है, ठीक है। करेंट मार्केट प्राइस एक सौ इकतीस, साथ में बावन बिक का बावन बिक का लो और फेस वैल्यू, ठीक है, इसी फेस वैल्यू के अकॉर्डिंग हमें BONUS देखने को मिला है, ठीक है। अगर हम यहाँ पर एनालिसिस करते हैं चार्ट लास्ट एक साल का, तो आप अगर देखेंगे तो दोनों ही दोस्तों चार्ट मतलब जो 50 डी एम है और 200 डी एम है उससे ऊपर ट्रेडिंग कर रहा है, मतलब दोस्तों जो एक जोन है खतरे का उससे ऊपर ये ट्रेडिंग कर रहा है, ठीक है। और उसी के साथ साथ अगर हम कंपनी के अंदर कुछ क्वालिटीज़ जानते हैं, जैसे पॉजिटिव क्वालिटी में खाली एक है, कंपनी अनुमान लगा के बैठी है कि मेरा जो क्वार्टरली रिजल्ट है, ठीक है, वो अच्छा आने वाला है, ठीक है। और उसके बाद अगर देखें नेगेटिव क्वालिटी में तो company has a low return on equity, मतलब इक्विटी का जो परफॉर्मेंस है कंपनी का, ठीक है, वो लास्ट तीन साल की अगर मैं बात करता हूँ तो तीन परसेंट नीचे है। और कंपनी क्या करती है दोस्तों अपने बिजनेस में अदर जो इनकम रहती है उसको भी शो करती है, तो ऐसा कुछ नेगेटिव, ठीक है, और ऐसा कुछ पॉजिटिव क्वालिटी हमें देखने को मिल रहा है इस कंपनी के अंदर।
क्वार्टरली रिजल्ट की अगर मैं बात करता हूँ, ठीक है, तो क्वार्टरली रिजल्ट अगर आप देखेंगे दोस्तों तो इसमें हम दो हाफ के अकॉर्डिंग रिजल्ट चेक करेंगे। जैसे जून, यहाँ पर पेंडेमिक आया था जून 20 में, ठीक है, तो यहाँ पर हम पहले देखते हैं कंपनी का सेल्स का परफॉर्मेंस। देखिए दिसंबर 18 में कंपनी का क्या परफॉर्मेंस था, मार्च 19 में क्या परफॉर्मेंस था, जून 19 में क्या था, सितंबर 19 में क्या था और दिसंबर 19 में क्या था और मार्च 20 में क्या था। मतलब दोस्तों अगर देखा जाए यहाँ पर सेल्स चौवालीस हज़ार चौवालीस करोड़ की थी, यहाँ पर 135 करोड़ की, फिर कम हो जाती है, फिर बढ़ जाती है, फिर बढ़ जाती है और फिर बढ़ जाती है और फिर यहाँ पेंडेमिक के कारण कम हो जाती है। मतलब कंपनी दोस्तों यहाँ से ग्रोइंग मोड में लगी थी, मतलब जून 19 से ग्रोइंग मोड में लगी थी, लेकिन जून 20 में पेंडेमिक के कारण इसका पूरा परफॉर्मेंस गिर चुका था। लेकिन सितंबर 20 में जब रिकवरी होती है तो यहाँ पर फिर कंपनी का परफॉर्मेंस एक बार फिर से मार्केट में दौड़ने लगता है और जून 21 में जो पेंडेमिक आता है सेकेंड वेव, वहाँ पर फिर कंपनी की कंडीशन बेकार हो जाती है। लेकिन सितंबर बीस में, मतलब अभी के क्वार्टर में जो अभी क्वार्टरली सेशन का रिजल्ट चल रहा है, उसमें कंपनी बहुत शानदार अपने नंबर पेश करती है। मतलब कंपनी देखा जाए तो एकदम ग्रोइंग मोड में हमें देखने को मिल रही है, ठीक है। उसी के साथ साथ अगर मैं कंपनी के प्रॉफिट की बात करता हूँ, एक सिंगल क्वार्टर में कंपनी ने क्या प्रॉफिट निकाला है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर कभी-कभी लॉस भी बुक किया। लेकिन अगर हम बात करें सितंबर इक्कीस वाले क्वार्टर में, मतलब अभी वहाँ पर कंपनी ने एक सिंगल क्वार्टर में दोस्तों 111 करोड़ का प्रॉफिट निकाला है। कितना? 111 करोड़ का। तो ये एक इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। जहाँ ईपीएस दोस्तों माइनस में था, वो ईपीएस आज साढ़े चार रुपये पॉजिटिव में ट्रेड कर रहा है, मतलब तो हमारे लिए देखा जाए तो ये बहुत अच्छी बात देखने को मिल रही है। और उसी के साथ साथ अगर मैं प्रॉफिट एंड लॉस की मैं बात करता हूं दोस्तों पूरे साल भर की, तो आप देख सकते हो कि मार्च 2010 में, मार्च 2010 में कंपनी का क्या पूरा से, सेल्स रहा था पूरे साल भर में, ठीक है। और उसके बाद मार्च 15 में कंपनी का सेल्स ग्रोथ बहुत नीचे आ चुका था, लेकिन दोस्तों मार्च 21 में उसने जैसा तैसा रिकवर करके 427 करोड़ पे वो सेल्स ग्रोथ पहुंचा दिया। मार्च 18 में अच्छा खासा रिकवर हुआ था, लेकिन 19 में फिर गिर गया था, 20 में पेंडेमिक के कारण गिर गया था, लेकिन 21 में दोस्तों एक रिकवरी करके ये खड़ा हुआ है। मतलब अगर देखा जाए तो इस प्रकार से कंपनी का परफॉर्मेंस अभी देखने को हमें मिल रहा है, ठीक है। तो हमें यहाँ पर कुछ ना कुछ वॉच करना पड़ेगा। ये बड़ी बात नहीं है दोस्तों कि कंपनी BONUS देने जा रही है तो इसमें जाकर इन्वेस्टमेंट कर दो। डीप एनालिसिस हमारे लिए बहुत स्ट्रॉन्ग रहता है, हमारे इन्वेस्टमेंट को यही सेव करता है। अब देखिए यहाँ पर सेल्स ग्रोथ अच्छा, यहाँ पर अच्छा, लेकिन यहाँ पर फिर बिगड़ गया, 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 ठीक है, यहाँ पर फिर बिगड़ गया। और मार्च सत्रह फिर बढ़ोतरी देखने को मिली, लेकिन उन्नीस में तो ये बिगड़ किस कारण रहा है, हमें ये भी डीप एनालिसिस करना पड़ेगा और ये आप लोगों को करना पड़ेगा, ठीक है। अब नीचे आप देख सकते हो कंपनी का प्रॉफिट, कंपनी के प्रॉफिट की अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पर कंपनी ने माइनस में प्रॉफिट निकाला है पेंडेमिक के कारण, यहाँ पर एकदम ना के बराबर कंपनी ने प्रॉफिट निकाला है। तो कंपनी दोस्तों अच्छा बिजनेस करते करते शायद ट्रिक से अलग हो जाती थी, बिजनेस फिर नहीं कर पाती थी, पूरे साल भर में फिर लॉस बुक करती थी। तो देखा जाए दोस्तों तो कंपनी क्या कर रही है, एक रेंज में ही अपना परफॉर्मेंस दे रही है और उसी बीच में अपने Share होल्डर को BONUS भी दे दिया है, ठीक है। तो ये एक देखने वाली बात है। BONUS कंपनी बहुत बार देखो Share होल्डर को खुश करने के लिए देती है, बहुत बार कंपनी अट्रैक्शन करने के लिए भी देती है, मतलब तरह तरह के कंपनियों के फंडे होते हैं दोस्तों, लेकिन अपने को तो पूरा एनालिसिस करना पड़ता है, ठीक है। हमें आप लोगों को इसलिए अपडेट करें दोस्तों क्योंकि बहुत सारे Share होल्डर इसके पीछे लगे होंगे, वॉच लिस्ट में रखा होगा, ठीक है। जब भी हमने जब इसने BONUS का अनाउंसमेंट दिया था एक महीने पहले, तभी हमने आप लोगों को बोल दिया था कि इस Stock को पहले वॉच लिस्ट में रखो, इसका परफॉर्मेंस देखो, एक महीने का बिजनेस ग्रोथ देखो, सभी चीज़ें आपको पता चलेगी ना जब जाके इन्वेस्टमेंट करना। तो यही दोस्तों ओरिजिनल क्वालिटी होती है हमारी कि हम आपको एकदम डीप मैं पूरा एनालिसिस करके बता दें कि कंपनी का क्या परफॉर्मेंस है और खुद आप भी चेक करो। नहीं तो बहुत सारे जन क्या करते हैं, बस बोल देते हैं कि जाके इन्वेस्टमेंट कर दो, इन्वेस्टमेंट कर दो, और इन्वेस्टमेंट कर भी देते हैं बहुत सारे जन, लेकिन एंड ऑफ द डे क्या मिलता है, लॉस मिलता है। तो दोस्तों ये चीज़ बिल्कुल भी यहाँ पर नहीं होती है। ये अपडेट दिया जा रहा है अभी भी आप लोगों को, लेकिन डीप में एनालिसिस आपको करना है कि कंपनी इतना अच्छा बिजनेस करती थी लेकिन दोस्तों बिजनेस गिर क्यों जाता था इसका, ये आपको देखना है, ठीक है। चलिए Share होल्डिंग पैटर्न में आप लोगों को दिखा देता हूँ कंपनी का, यहाँ पर आप चेक कर सकते हो। Share होल्डिंग पैटर्न की अगर मैं बात करता हूँ तो आप देख सकते हो प्रमोटर्स अच्छा खासा स्टेक लेके बैठे और डीआईआई ने दोस्तों, अगर मैं सॉरी एफआईआई ने स्टेक बढ़ाया है जून क्वार्टर से सितंबर क्वार्टर में कंपेयर करने में, और डीआईआई भी दोस्तों इसमें थोड़ा फोकस किए हैं, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हो। बाकी तो यहाँ पर तो डीआईआई का कोई परफॉर्मेंस नहीं था, हो सकता है कि BONUS के पीछे आ गए हो। तो इतनी तो फंडामेंटल हमने कंडीशन चेक करी, कहीं कहीं अच्छी दिखी, कहीं कहीं बेकार दिखी, ठीक है, मतलब फिफ्टी फिफ्टी चांस है। बाकी चीज़ें आप लोगों को भी एनालिसिस करना है। चलिए अब मैं Stock का परफॉर्मेंस दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो लास्ट ट्रेडिंग सेशन में Stock ने करीबन ढाई परसेंट की तेजी दिखाई है, एक सौ इकतीस रुपये पचहत्तर पैसे पे क्लोज हुआ है। लास्ट पाँच दिन में देखेंगे तो नौ परसेंट Stock भागा हुआ है। लास्ट एक महीने में Stock छब्बीस परसेंट भागा है, जैसे इसने रिकॉर्ड का मतलब जो वो BONUS का अनाउंसमेंट किया जब से Stock कंटिन्यूसली भागते आ रहा है। लास्ट छः महीने में Stock ने दोस्तों लगभग अगर देखें तो दो सौ अड़तीस परसेंट की तेज़ी दिखाई है। लास्ट एक साल में लगभग Stock ने दोस्तों चार सौ बीस परसेंट का रिटर्न दिया है। लास्ट पाँच साल की अगर मैं परफॉर्मेंस की बात करता हूं तो यहाँ पर कंपनी ट्रेड कर रही थी, फिर यहाँ पर आई पेंडेमिक में और वो अब यहाँ पर अच्छा खासा रिटर्न देके Share होल्डर को खड़ी हुई है। ओवरऑल का परफॉर्मेंस देखें तो कंपनी मार्केट में काफ़ी पुरानी है, ठीक है, और अपने रेंज बाउंड से काफ़ी ऊपर जाके अब ट्रेड कर रही है, ठीक है। अगर मैं आप लोगों को कंपनी का नाम बताता हूँ तो कंपनी का नाम है दोस्तों मन इंफ्रा। मन इंफ्रा की अगर मैं बात करता हूं तो दोस्तों आप लोगों को इस कंपनी पे फोकस करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि सबसे बड़ा डाउट यही देखने को मिल रहा है कि कंपनी दोस्तों बिजनेस अच्छा करती है, कभी कभी बेकार एकदम से करने लगती है, तो जो परफॉर्मेंस है वो एकदम से डामाडोल क्यों हो जाता है, ठीक है। तो हमने अपडेट कर दिया आप लोगों को मन इंफ्रा Stock जो BONUS देने जा रहा है, लेकिन वॉच लिस्ट में आपको रखना है। रिकॉर्ड डेट आने में अभी काफ़ी समय, मतलब रिकॉर्ड डेट पास में आने में, ठीक है।
अठारह अक्टूबर नवंबर के दिन इसका एक्स रिकॉर्ड डेट है, ठीक है। मतलब सत्रह तारीख तक आप लोगों के पास समय है। और आज अगर मैं बात करता हूँ तो एक हफ्ता भी पूरा है आप लोगों के लिए, तो पूरे एक हफ्ते डीप एनालिसिस करो, चीज़ों को ढूंढो, वॉच लिस्ट में देखो, परफॉर्मेंस क्या ये देखो, ठीक है, वॉल्यूम ग्रोथ देखो, पूरा जब ही जाके उसमें इन्वेस्टमेंट करो, ठीक है। सीधा सीधा हमारे बोलने का मतलब यही है, ठीक है। तो ये था हमारा अपडेट। ये अपडेट आपको पसंद आया तो प्लीज़ दोस्तों इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि डेली बेसिस पे हम आप लोगों के लिए इसी प्रकार का बेहतरीन अपडेट लाते रहते हैं। तो thank you दोस्तों।